नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. जो जितना विवादित बोलता है वो उतना ही फेमस हो जाता है। मौजूदा हालातों में यही कुछ होता हुआ दिखाई दे रहा है। नुपुर शर्मा को तो आप जानते ही हैं, बीजेपी प्रवक्ता हैं, अब तो पूरी देश तो क्या पूरी दुनिया उनको जानती है। नेगेटिव पब्लिसिटी ही सही, खूब पब्लिसिटी बटोरी है पैगंबर के खिलाफ अभद्र टिप्पणी करके। तो वहीं बीजेपी ने अपना भी पल्ला झाड़ लिया है, सिर्फ सस्पेंड करके बीजेपी ने तो अपने आप को पाक साफ कर लिया है। इसीलिए अब भाजपाई नेताओं को, भाजपाई गैंग को ऐसा लगने लगा है कि सिर्फ सस्पेंशन के बदले ढेर सारी पब्लिसिटी घाटे का सौदा नहीं है। इसलिए भाजपाई गैंग के नेताओं का नाम नुपुर शर्मा के पीछे लाइन में जुड़ता जा रहा है। नुपुर शर्मा से दो कदम आगे बढ़कर भाजपाई नेता ने पैगंबर के खिलाफ अभद्र टिप्पणी की है। जी हाँ, सख्त कार्रवाई न होने की वजह से नया नाम जो इस लिस्ट में जुड़ गया है वो है बीजेपी यूथ विंग के नेता और पदाधिकारी हर्षित श्रीवास्तव। हर्षित श्रीवास्तव नुपुर शर्मा तो है नहीं, इसलिए वो नप गए हैं। नुपुर शर्मा को पर तो कार्रवाई अभी कोई हुई नहीं है, लेकिन हाँ, हर्षित श्रीवास्तव, भाजपाई नेता हर्षित श्रीवास्तव को जेल में ठूस दिया गया है। जनसत्ता की खबर है कि कानपुर वॉयलेंस, पैगंबर मोहम्मद पर विवादित पोस्ट करने वाला बीजेपी नेता गिरफ्तार, माहौल बिगाड़ने का आरोप है। माहौल बिगाड़ना तो ऐसा लगता है कि जैसे कि भाजपाई गैंग समेत अंधभक्तों समेत कार्यकर्ताओं और तथाकथित भगवा ब्रिगेड की आदत बन चुकी है। जो जितने विवादित बोल बोलता है उसको उतना ही मीडिया कवरेज बोल मिलता है, डिबेट्स में बुलाया जाता है, लगातार बोलता है, धारा धारा प्रवाह अनाप शनाप जो मन में आता है ये लोग कहते हैं। उसके साथ ही वो भी आपको खबर पता है कि दंगाइयों को तो सम्मानित भी किया जाता है, जेल से छूट जाते हैं तो बीजेपी में सम्मान भी मिलता है। इसीलिए इनके हौसले इतने बुलंद हैं कि अब ये कुछ भी कह रहे हैं और कुछ भी कर रहे हैं। बीजेपी के यूथ विंग के नेता जो हर्षित श्रीवास्तव हैं, उन्होंने भी यही सोचा कि खूब पब्लिसिटी मिलेगी, नुपुर शर्मा को तो मिल ही रही है, कुछ दिनों बाद सस्पेंशन का क्या है, कुछ दिनों बाद फिर पार्टी में बुला लिया जाएगा। इसलिए उन्होंने अभद्र टिप्पणी करने के साथ ही भड़काने, मतलब दंगा भड़काने का भी काम किया, लेकिन वो नप गए हैं। खबर के अंदर क्या लिखा है वो भी आपको बता देती हूँ। खबर में लिखा है कि बीजेपी की राष्ट्रीय प्रवक्ता नुपुर शर्मा की ओर से पैगंबर के खिलाफ विवादित टिप्पणी करने किए जाने पर उत्तर प्रदेश के कानपुर में हाल ही में हिंसा देखने को मिली थी, जिसके बाद पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ बोलने वाले बीजेपी की यूथ विंग के नेता हर्षित श्रीवास्तव को गिरफ्तार किया गया है। दरअसल कानपुर हिंसा के बाद हर्षित श्रीवास्तव ने पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ विवादास्पद ट्वीट किए थे, जिसे लेकर मामला दर्ज किया गया है। फिलहाल बीजेपी के यूथ विंग के नेता हर्षित श्रीवास्तव ने अपने ट्वीट सोशल मीडिया से तो हटा लिए हैं, लेकिन भावनाएँ आहत करने के मामला दर्ज करते हुए उन्हें पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने तेजी दिखाते हुए हर्षित श्रीवास्तव को गिरफ्तार कर लिया है। हर्षित श्रीवास्तव तो तेजी दिखाते हुए गिरफ्तार हो गए हैं, लेकिन नुपुर शर्मा पर कब कार्रवाई होगी ये देखने वाली बात है। बता दें कि इसी मामले पर कानपुर के पुलिस आयुक्त विजय मीणा ने कहा है कि जो भी धार्मिक भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश करेगा उसके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे। कार्रवाई तो हो रही है, लेकिन कैसी कार्रवाई हो रही है ये आप जानते हैं। भाजपा नेता होता है या कोई तथाकथित भगवा ब्रिगेड से जुड़ा हुआ आदमी होता है, शख्स होता है, कार्यकर्ता होता है, अंधभक्त होता है, जितनी जल्दी गिरफ्तार होता है उतनी ही जल्दी रिहाई मिल जाती है। पहले तो गिरफ्तारी होती नहीं है, लेकिन अगर गिरफ्तारी हो भी गई तो रिहाई आसानी से मिल जाती है। ऐसे कई केस है, बजरंग मुनिदास है, यति नरसिंहानंद है, पूजा शकुन पांडे, आप बहुत सारे नाम जानते हैं जो कि जेल गए हैं, बाहर आ गए हैं और बाहर आने के बाद फिर से विवादित टिप्पणियों टिप्पणियां दे रहे हैं लगातार, लेकिन अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। इसमें नज़ीर का काम तो यति नरसिंहानंद भी करेंगे। वो लगातार सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है उनको इसी तर्ज पर रिहा किया गया था कि बाहर जाकर कोई अभद्र भाषा का इस्तेमाल नहीं करेंगे, कोई विवादित टिप्पणी नहीं देंगे, लेकिन उसके बावजूद वो लगातार ऐसे बयान दे रहे हैं जिससे विवाद खड़ा हो, हिंदू बनाम मुस्लिम कर रहे हैं, लेकिन कोई गिरफ्तारी और कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। इसीलिए भगवा जो गैंग है उसके जो जितने भी मेंबर हैं उनके हौसले लगातार बुलंद हो रहे हैं। नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल तो इसमें आ, इन्होंने महारत हासिल कर रखी है, इनको बस एक सस्पेंशन कर दिया जाता है, एक को निष्कासित कर दिया जाता है, जबकि ये लोग अंतर्राष्ट्रीय बेइज्जती करवाने का काम करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत को बदनाम करने का काम करते हैं, भारत की बदनामी करवाने का काम करते हैं, लेकिन इसके बावजूद ना कोई केस चल रहा है, ना अभी तक गिरफ्तारी हुई है। हाँ, एफआईआर जरूर दर्ज की गई है, अब कब कार्रवाई होगी वो तो देखने वाली बात है। और कार्रवाई ना होने के चलते ये सिर्फ सिर्फ और सिर्फ सख्त कार्रवाई न होने के चलते पूरा खेल किया जा रहा है। लग रहा है कि कार्रवाई तो हो नहीं रही है, सपोर्ट भी मिल रहा है सोशल मीडिया पर, गैंग भी एक्टिव है जो कि सपोर्ट करती है, तो क्यों ना किसी के भी खिलाफ कुछ भी बोला जाए, कुछ भी कहा जाए, कुछ भी किया जाए। इसी का नतीजा है कि लगातार जो हालात हैं वो बिगड़ते जा रहे हैं। बीजेपी ने तो बयान दिया है कि सर्वधर्म समभाव सर्वधर्म सुखाय की हम लोग बात करते हैं, किसी भी धर्म को अपमानित ना किया जाए, ऐसे बयान ना दिए जाएं। नवीन जिंदल और नुपुर शर्मा के बयान के बाद से बीजेपी की तरफ से प्रेस नोट आया है, लेकिन इसके बावजूद उन्हीं के नेता इसकी धज्जियां उड़ा रहे हैं। इसमें हर्ष श्रीवास्तव ने भी अभद्र टिप्पणी करके एक कदम और आगे बढ़ के नफरत फैलाने का काम किया है। इसी के चलते जो हर्षित श्रीवास्तव हैं, वो तो गिरफ्तार हो चुके हैं। अब कितनी कार्रवाई होगी, कितनी नहीं होगी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल अभी तक नुपुर शर्मा को गिरफ्तार नहीं किया गया है। नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी की मांग लगातार सोशल मीडिया पर जोर पकड़ रही है, लेकिन उनकी कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है। उल्टा भाजपाई गैंग समेत कैसे सपोर्ट मिल रहा है, कैसे एक के बाद एक और भी ज़्यादा अभद्र टिप्पणियां और विवादित बयान सामने आ रहे हैं, आप समझ सकते हैं। हर्षित श्रीवास्तव हैं, उन उसी के साथ साथ कई ऐसे ट्वीट्स हैं, कई अंधभक्त हैं, कई कार्यकर्ता हैं सोशल मीडिया पर नुपुर शर्मा को सपोर्ट कर रहे हैं, कह रहे हैं जो उन्होंने कहा है वो ठीक ही कहा है, जबकि बीजेपी सरकार ने अपना प्रेस नोट जारी करके कह दिया है कि भैया हमारा कुछ लेना देना नहीं है इस बयान से, लेकिन इसके बावजूद जो दूसरे नेता हैं, जो दूसरे कार्यकर्ता हैं, जो इनके भक्त हैं, वो इसको सही साबित करने की होड़ में जुटे हुए हैं। हर अंतर्राष्ट्रीय बेइज्जती होने के बावजूद इनको कोई शर्म नहीं है। कानपुर में तो हिंसा होती है तो पोस्टर लग जाते हैं, जो दंगाई होते हैं उनके पोस्टर लग जाते हैं, तो इनके जो बीजेपी प्रवक्ता हैं इनके भी पोस्टर अब चिपका देने चाहिए कि इन्हें गोदी मीडिया कोई अपनी डिबेट में ना बुलाए, किसी तरह का कोई भी बयान देंगे तो बीजेपी का कोई लेना देना नहीं होगा। इस तरह के पोस्टर लगा देने चाहिए नोट के साथ, क्योंकि ये लोग जो हैं, जो भाजपाई नेता हैं, जो भाजपा का तमगा लेके जैसे नफरत फैला रहे हैं, ऐसे देश में कैसा देश कैसे बर्बाद हो रहा है, देश में कैसे नफरत का माहौल पैदा हो रहा है, ये आप बेहतर जानते हैं। जब तक कोई सख्त कार्रवाई नहीं होगी, जब तक मोदी शाह की तरफ से कोई सख्त बयान सामने नहीं आएगा, वीडियो सामने नहीं आएगा, तब तक शायद ये लोग रुकने वाले नहीं हैं। ऐसे में बेहद ज़रूरी है कि सख्त से सख्त कार्रवाई करके नज़ीर स्थापित किया जाए। इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है, आपको क्या लगता है कि आखिर क्यों इन लोगों के हौसले इतने बुलंद हो रहे हैं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।